अगर आप लोगों ने फ़र्स्ट सीज़न का रिव्यू नहीं देखा है तो आई बेल पे आ रहे लिंक पर आप क्लिक करके इसका फ़र्स्ट सीज़न का रिव्यू देख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं dark web series के सेकंड सीज़न की। इस सीज़न में टोटल आठ एपिसोड हैं और इस सीज़न में पास्ट के पास्ट के साथ साथ फ्यूचर को भी दिखाया गया है। पास्ट के पास्ट का साथ साथ मतलब है कि 1986 और 1953 ये तो दिखाए दिखाए गए हैं और फ्यूचर यानी 2019 के 33 साल बाद का फ्यूचर भी इसमें दिखाया गया है। और इसमें साथ ही साथ एक और चीज़ भी अलग दिखाई गई है, पास्ट के पास्ट का नहीं, एक अलग ही पास्ट दिखाया गया है। ये क्या लिखा है स्क्रिप्ट में? ओए टीटू, ये स्क्रिप्ट में क्या सही ढंग से तो लिख देता है यार, मुझे खुद समझ नहीं पा रहा हूँ या कौन से पास्ट की बात हो रही है यार? ओके, इसको सिंपल करके समझाता हूँ। एक अलग से लूप यानी एक अलग से साइकिल चलाई गई है इसमें, वो अलग से दिखाया जाता है इसके अंदर। सच में यार बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, शायद बताने में इतना कंफ्यूजिंग हो रहा है, देखने में तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, दिमाग फटने तक आ जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि सीरीज बहुत खराब है, सीरीज तो यार जैसे मैंने फर्स्ट सीजन में कहा था ये एक मास्टरपीस है, और आज भी यानी इस वीडियो में इस सीजन के सेकंड रिव्यू में भी मैं यही कहूँगा, मैं अपनी उसी बात पर कायम हूँ, ये सीजन जो है या पूरी सीरीज जो है वो एक पूरी मास्टरपीस है। क्या है ना, इस सीरीज को समझने के लिए आपको आपके दिमाग के घोड़े ना बहुत तेज दौड़ाने पड़ेंगे। अब ये ये सीरीज उनके लिए तो बिल्कुल नहीं है जिनके पास दिमाग की कमी है या है ही नहीं। टिकटॉकर्स इन सवालों के जवाब मैं फर्स्ट सीजन से जानना चाहता था। सेकंड सीजन में कुछ एक सवालों के जवाब वहां पे मिले हैं, लेकिन सेकंड सीजन जब खत्म होता है तो ये ढेर सारे सवाल और छोड़ जाती है, यानी फर्स्ट सीजन के तो कुछ और रह जाते हैं और सेकंड सीजन के और अलग से आ जाते हैं। जैसे कि इस सब की शुरुआत कौन करता है, एडम फ्यूचर से है या पास्ट से Magnus का एडम के साथ मिलना, जोनस का बुराई की तरफ बढ़ना, इन सब की शुरुआत कैसे हुई, तो ये बहुत सारी चीजें इसके अंदर कवर नहीं हुई हैं। और सबसे बड़ा सवाल, ये कब रुकने वाला है? Martha का एक अलग नए फ्यूचर से आना, एक नई टेक्नोलॉजी के साथ वो Martha है या कोई और, तो ऐसे सवाल ये सीरीज जो वो खड़े करती है। उम्मीद करता हूं जब इसका थर्ड सीजन आएगा, और आएगा क्योंकि बहुत सारे सवाल अभी बाकी हैं और इसको उस मुकाम पे ख़त्म किया गया है कि थर्ड सीजन लाया जाए, और जब इसका थर्ड सीजन आएगा जो बहुत सारी जो कंफ्यूजन है वो वहां पर दूर हो जाएगी। कहानी को फर्स्ट सीजन के बाद ही जहां ये खत्म होती है उसी के साथ इसे कंटिन्यू रखा गया है। इस सीजन में अनसुलझे पहलुओं को सुलझाने की कोशिश की गई है। 2019 के जोनस को फ्यूचर में चले जाना और फिर अपने प्रेजेंट में आने की कश्मकश इसमें दिखाना। और जो हम फर्स्ट सीजन देखते हैं उसमें ऐसे सवाल आ जाते हैं कि इन सब चीज़ की शुरुआत कैसे हुई, तो उन सब चीज़ों का जवाब इस सेकंड सीजन में हमें मिलता है। वही शानदार डायरेक्शन और ज़बरदस्त कहानी के साथ ये सीरीज़ हमारे सामने आती है। इसके आठ एपिसोड कब बीत जाते हैं इसका पता तब चलने लग जाता है जब इसका सर में दर्द हो जाता है। मतलब जब आठ एपिसोड खत्म हो जाएंगे तब सर में बहुत भयंकर दर्द होने लग जाएगा। और जो लोग नए हैं जिनको नहीं पता है ये वेब सीरीज के बारे में, जिन्होंने अभी तक फर्स्ट सीजन का रिव्यू नहीं देखा है और ये सेकंड सीजन वो देख रहे हैं, मुझसे पूछो कि क्या ये सीरीज देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए, तो मैं उनसे यही कहूंगा कि अगर ये सीरीज मिस की तो आपने बेहतरीन काम मिस कर दिया। अगर ज़बरदस्त डायरेक्शन, ज़बरदस्त कहानी देखनी है और अपने दिमाग के घोड़े बहुत तेज दौड़ाना चाहते हो तो ये सीरीज़ मिस मत करना। ये सच में नेटफ्लिक्स की जान लगती है मुझे। इस सीरीज़ को मेरी तरफ़ से मैं देना चाहूँगा nine out of ten star. एक स्टार इसलिए कट कर रहा हूँ यार, कसम से इसने सर में दर्द कर दिया यार, इतना दिमाग खर्च करना पड़ गया मुझे। अगर आप लोगों ने ये सीरीज देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएँ कि आपको ये कैसी लगी और आपके क्या विचार हैं कि आने वाला जो सीजन होगा उसके अंदर क्या हमें उन सवालों के जवाब मिल पाएंगे जो सेकंड सीजन में रह चुके हैं। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।